हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है शिक्षा के साधनों से आपका क्या अभिप्राय है, इसके विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। शिक्षा के जो साधन हैं, साधनों को हम कहेंगे एजेंसीज ऑफ एजुकेशन। तो इसमें जो कुछ राइटर्स हैं इन्होंने कहा है, सर गॉडफ्रे थॉमसन कहते हैं कि व्यापक अर्थ में संपूर्ण वातावरण व्यक्ति की शिक्षा का साधन है, परंतु उस वातावरण में कुछ तत्व अधिक महत्वपूर्ण हैं जो शिक्षा से विशेष रूप से संबंधित है। इसका कहने का मतलब है कि जो भी हमारा पूरा एनवायरनमेंट है वो किसी बालक की शिक्षा में, उसकी एजुकेशन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे कि हमारा परिवार हो गया, स्कूल, आपका रिलीजन हो गया, या फिर आपका जो मीडिया है वो इलेक्ट्रॉनिक हो सकता है, या फिर जो आप न्यूज़पेपर्स वगैरह पढ़ते हैं, वो सारी चीज़ें आपकी एजुकेशन की एजेंसीज़ में आती हैं, यानी कि आपके शिक्षा के साधन। तो शिक्षा के जो साधन हैं इनको अलग-अलग भागों में सब विद्वानों ने अपने-अपने ढंग से इनका वर्गीकरण किया है। ठीक है, इनको बांटा गया है तीन भागों में, पहला वर्गीकरण, दूसरा वर्गीकरण और तीसरा वर्गीकरण। ये तीनों जो वर्गीकरण हैं, पहला जो वर्गीकरण, पहले वर्गीकरण में आएंगे आपके फॉर्मल और इनफॉर्मल एजुकेशन, एजुकेशन एजेंसीज, यानी कि आपके साविधिक या फिर औपचारिक साधन, और दूसरे हो गए आविधिक या अनौपचारिक साधन। ठीक है, तो इसमें क्या रहता है कि जो आपके औपचारिक साधन होते हैं, औपचारिक साधन हमारे हैं स्कूल, कॉलेजेस, इंस्टीट्यूशंस, जहाँ पर आप फॉर्मली जाकर कोई एजुकेशन लेते हो। ठीक है, तो इसमें क्या रहता है कि एक पर्टिकुलर पैटर्न रहता है स्टडी का। ठीक है, आपको एक पर्टिकुलर टाइम पे आना है, आपको एक सिलेबस पढ़ना है, वहाँ पर आपको एजुकेटेड टीचर्स पढ़ाते हैं। ठीक है, उसके बाद आपका एग्जामिनेशन होता है, सर्टिफिकेशन होता है, ये सारा क्या रहता है आपका एजुकेशन का एक पैटर्न रहता है जो कि प्री प्लान्ड होता है। और जो आपकी अनौपचारिक इनफॉर्मल जो आपकी एजुकेशन होती है, अनौपचारिक साधन आपके हो गए आपकी सोसाइटी, ठीक है, या फिर आप कहीं से भी सीखते हो, आपके समाज से, या फिर जो आपका परिवेश होता है आसपास का, ठीक है, आपके धार्मिक संस्थान होते हैं, आप उनसे काफ़ी सारी चीज़ें सीखते हो। तो ये आपके इनफॉर्मल एजुकेशन एजेंसीज में आ जाता है। ठीक है, जो दूसरा हमारा वर्गीकरण है, दूसरे वर्गीकरण के आधार पर इनको दो भागों में बांटा गया है। एक आपका है सक्रिय साधन और दूसरा निष्क्रिय साधन, यानी कि एक्टिव और पैसिव।
एजेंसीज। ठीक है, तो एक्टिव एजेंसीज में क्या रहता है, एक्टिव एजेंसीज आपकी ऐसी एजेंसीज होती हैं जिसमें दोनों जो पक्ष हैं वो एक्टिव रहते हैं, यानी कि सीखने वाला भी और सिखाने वाला भी। जैसे कि हमारा स्कूल हो गया, कॉलेजेस हो गया, या फिर हमारा घर हो गया, स्टेट हो गया, या फिर धार्मिक संस्थाएँ हो गई, या फिर कोई सामुदायिक केंद्र हो गया, कोई क्लब हो गया, ये सारी चीज़ें आपकी एक्टिव एजेंसीज में आती है। क्योंकि जब भी कोई बच्चा इन चीज़ों से कोई चीज़ सीखता है तो क्या रहता है कि दोनों एक्टिव कहने का मतलब है कि जो सीख रहा है वो तो सीख रहा है, लेकिन सिखा रहा है वो उसके ऊपर चेक भी रखता है कि आप क्या सीख रहे हो, आप कोई गलत चीज़ तो नहीं कर रहे हो। लेकिन जो आपके निष्क्रिय साधन होते हैं, निष्क्रिय साधन जो हम पैसिव एजेंसीज कहेंगे, निष्क्रिय साधनों में आपके आ जाएंगे टेलीविज़न, रेडियो, प्रेस और चलचित्र। ठीक है, इसमें क्या रहता है कि सिर्फ एक ही पक्ष इसमें एक्टिव रहता है। ठीक है, इसमें क्या है कि आपका कोई चेक नहीं रखा जाता, आप, आप टीवी से या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से आप कहीं से भी कोई चीज़ सिर्फ सीख रहे हो। ठीक है, आप उसमें से गलत चीज़ सीख रहे हो या सही चीज़ सीख रहे हो, आप अच्छा पिक करते हो या बुरा पिक करते हो, उससे उनको कोई लेना देना नहीं है, कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो इसमें इसलिए क्या कहा गया है, सक्रिय साधन में क्या होगा, आपके दोनों पक्ष एक्टिव होंगे, सीखने वाला भी और सिखाने वाला भी, और निष्क्रिय साधन में क्या होगा, सिर्फ एक ही पक्ष आपका एक्टिव रहेगा। ठीक है, तो फिर जो तीसरा वर्गीकरण है, तीसरे वर्गीकरण के आधार पर इसको ब्राउन ने चार प्रकार के साधन बताए हैं। एक आपका हो गया साविधिक यानी कि फॉर्मल, दूसरा आविधिक यानी कि इनफॉर्मल, तीसरा हो गया व्यावसायिक साधन और चौथा हो गया अव्यावसायिक साधन। ठीक है, साविधिक या फॉर्मल साधनों में आपके आ जाएंगे विद्यालय, धार्मिक संस्थाएं, पुस्तकालय और संग्रहालय आदि। और आविधिक यानी कि इनफॉर्मल साधन में आएंगे परिवार, समाज और राज्य, जो हमारे को इनडायरेक्टली कोई चीज़ें सिखाते हैं। और तीसरा आ गया व्यावसायिक साधन, इसमें आ जाएंगे प्रेस, टेलीविज़न या कोई आपके पत्र पत्रिकाएं हो गई, ये सारे आपके व्यावसायिक साधन में आते हैं। और अव्यावसायिक में यानी कि व्यावसायिक साधन और अव्यावसायिक में क्या डिफरेंस है कि जो व्यावसायिक साधन है वो अपने फ़ायदे के लिए आपको कोई नॉलेज देते हैं या कोई एजुकेशन देते हैं, लेकिन जो अव्यावसायिक साधन होते हैं उनका इसमें कोई ऐसा बेनिफिट नहीं होता है, यानी कि इकोनॉमिकली कोई उनका ज़्यादा बेनिफिट नहीं रहता है इसमें, इसलिए उनको अव्यावसायिक, जैसे कि खेल कूद संस्थाएं हो गई या फिर कोई नाट्य संघ जो आपके नाटक दिखाकर आपको कोई चीज़ के बारे में बताते हैं, या फिर समाज कल्याण संस्थाएं। ठीक है, ये आपके जो कार्य करती हैं ये समाज कल्याण के लिए करती हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट थोड़ा सा इसको डिस्क्राइब करके देखते हैं। शिक्षा के जो साविधिक या फिर औपचारिक साधन हैं, इसमें क्या होता है, इसमें आप की जो शिक्षा होती है इसको आवश्यक माना गया है विधिवत शिक्षा के लिए, ठीक है। क्योंकि जब क्या होता है, कोई बच्चा किसी स्कूल में एंट्री लेता है, वहाँ पे जाके वो कोई चीज़ सीखता है, ठीक है, तो हम उसी को मानते हैं कि फॉर्मली एक बच्चे का जो एजुकेशन है स्कूल से स्टार्ट होता है, ठीक है। इसमें क्या रहता है कि शिक्षा के अभाव में जटिल समाज के साधनों तथा सिद्धांतों को हस्तांतरित करना संभव नहीं होता है इसमें, ठीक है। और ये एक इस तरह का जो आप ऐसे अनुभव की प्राप्ति का द्वार खोलती है जिसको बालक दूसरों के साथ रहकर अनौपचारिक शिक्षा के द्वारा प्राप्त नहीं कर सकते, ठीक है। और जो आपकी अनौपचारिक शिक्षा होती है, अनौपचारिक शिक्षा होती है आपकी जो आप इनफॉर्मली यानी कि आप परिवार से सीखते हो, आप समाज से सीखते हो, ठीक है। तो इनका कहना है, ब्राउन कह रहे हैं कि जो आपकी औपचारिक शिक्षा होती है वही सही माने मायने में आपकी एजुकेशन है, ठीक है। तो शिक्षा के औपचारिक साधनों में आ जाएंगे आपके विद्यालय, चर्च, पुस्तकालय, संग्रहालय और पुस्तकें आदि, जिससे आप फॉर्मली कोई एजुकेशन लेते हो, ठीक है। तो नेक्स्ट आपके पास है शिक्षा के अनौपचारिक या फिर आवेदिक साधन, ठीक है, जिनको हम कहेंगे इनफॉर्मल एजेंसीज ऑफ एजुकेशन। शिक्षा के अनौपचारिक साधन में आते हैं आपके परिवार आ जाएगा, समुदाय आ जाएगा, ठीक है। और इन साधनों के द्वारा व्यक्ति देश, काल तथा परिस्थिति के अनुसार अनुभव प्राप्त करता है, ठीक है। इससे क्या होगा, फॉर्मली आपको कोई सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगा उस चीज़ का कि आपने ये चीज़ सीखी है, ठीक है। इससे क्या मिलता है हमें, सिर्फ अनुभव मिलता है, ठीक है। जैसा मैंने पहले भी बताया कि जो आपके रेडियो हो गए, दूरदर्शन हो गया, या फिर कोई आप चलचित्र जो देखते हो, ये सारे अनौपचारिक साधन हैं शिक्षा के, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपका था शिक्षा के सक्रिय और निष्क्रिय साधन, जो आपके दूसरे वर्गीकरण में बताए गए हैं, ठीक है, active and passive agencies of education. जो आपके सक्रिय साधन है शिक्षा के, इसमें कहा गया है कि सक्रिय साधन शिक्षा की प्रक्रिया पर नियंत्रण करते हैं, ठीक है। वो उसको कंट्रोल करते हैं कि आपका एजुकेशन कैसा होना चाहिए, आप क्या सीखोगे, कितने टाइम के लिए सीखोगे और उसको सीखने के बाद आपको आगे क्या करना है या आपको उसका सीखने का क्या मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आपके आ जाएंगे परिवार हो गया, राज्य हो गया, समाज, धर्म, विद्यालय, ठीक है, आपके पुस्तकालय, ये सारी चीज़ें आपके शिक्षा के सक्रिय साधनों में आएगी, ठीक है। और इसमें मैंने आपको बताया था कि इसमें दोनों जो आपके पक्ष होते हैं वो एक्टिव रहते हैं, ठीक है, सीखने वाला भी और सिखाने वाला भी, यानी कि कंट्रोल किया जाता है आपके एजुकेशन सिस्टम को कि आपको क्या चीज़ सीखनी है। परिवार देखो, परिवार भी आपको सिखाता है कोई चीज़, वो आपको एक गलत चीज़ नहीं सिखाएगा, और जब कोई चीज़ सिखाएगा तो आपके ऊपर चेक भी रखा जाता है कि आपको गलत चीज़ तो नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो जो निष्क्रिय साधन है शिक्षा के, वो सिर्फ व्यक्ति को प्रभावित करते हैं, ठीक है। ये व्यक्ति को प्रभावित करते हैं, लेकिन इस पे कोई नियंत्रण नहीं होता है। सक्रिय साधन में क्या रहता है कि शिक्षा की प्रक्रिया पर नियंत्रण रहता है, लेकिन जो निष्क्रिय साधन है उसमें कोई नियंत्रण नहीं रहता है, लेकिन वो सिर्फ व्यक्ति को प्रभावित करते हैं। इसमें केवल एक ही पक्ष सक्रिय रहता है, ठीक है। इसमें क्या आ गया, रेडियो, टेलीविज़न, समाचार पत्र, सिनेमा आदि शिक्षा के निष्क्रिय साधन हैं, ठीक है। इसमें क्या रहता है, सिर्फ आपका एक पक्ष सक्रिय रहता है, मतलब सिखाने वाला तो है, आप टीवी से सीख रहे हो, आप रेडियो से सीख रहे हो, या फिर आप न्यूज़पेपर से सीख रहे हो, लेकिन आप उससे क्या सीख रहे हो, आप उससे अच्छा लेते हो, बुरा लेते हो, कुछ सीख भी रहे हो या नहीं सीख रहे हो, ठीक है, उससे उनका कोई लेना देना नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें क्या कहा है कि इस जो शिक्षा के ये साधन हैं, इनके कुछ दोष भी है, ठीक है। जैसे सबके बेनिफिट्स होते हैं हर चीज़ के, वैसे ही कुछ ना कुछ उसमें कमियां भी होती हैं, ठीक है। तो दोष के बारे में क्या कहा है कि फर्स्ट तो है अनौपचारिक साधनों से संपूर्ण विश्व को ज्ञान देना संभव नहीं है, यानी कि जो आपके अनौपचारिक साधन होते हैं, जो इनफॉर्मल जो आपकी एजेंसीज होती हैं, उससे हम सबको एजुकेशन नहीं दे सकते। सेकंड इसमें कहा है कि अनौपचारिक साधनों की कोई निश्चित योजना नहीं होता, यानी कि ये प्री प्लान्ड नहीं होते हैं, ठीक है। और तीसरा क्या कहा है कि समय और शक्ति अधिक व्यय होते हैं, यानी कि इसमें ज़्यादा टाइम और ज़्यादा एनर्जी हमारी वेस्ट होती है, और ये केवल सामान्य ज्ञान तथा अनुभव ही प्रदान किए जा सकते हैं। कि ये जो आपकी इनफॉर्मल एजुकेशन है, इसमें हम जनरल नॉलेज और आपका अनुभव प्रदान करते हैं, एक्सपीरियंस प्रदान करते हैं, बाकी इसमें ऐसा कुछ नहीं होता है कि आपको कोई प्रॉपर एजुकेशन इसमें मिले। और इसमें क्या कहा गया है कि अवगुण विकसित होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं, ठीक है, इनफॉर्मल एजुकेशन में, क्योंकि जब हम सोसाइटी से सीखते हैं कोई चीज़ तो हो सकता है हम अच्छी चीज़ें सीखें, लेकिन ये भी हो सकता है कि हम सोसाइटी से कोई गलत चीज़ें सीखें अगर उस पर कोई चेक रखने वाला ना हो, ठीक है। तो आ, अब बात आती है शिक्षा के साधनों के महत्व की, कि जो शिक्षा के साधन है इनका क्या महत्व है हमारे जीवन में। तो पहला तो है कि बालकों की शिक्षा अनौपचारिक वातावरण में ही आरंभ होती है, ठीक है। जब बच्चा कुछ सीखना शुरू करता है तो वो इनफॉर्मली सीखना शुरू करता है, वो अपने घर से सीखता है, अपने परिवार से सीखता है, अपनी कम्युनिटी से सीखता है और अपने समाज से सीखता है, ठीक है, जिसका किसी भी बालक के विकास पर प्रभाव पड़ता है, ठीक है।
और दूसरा क्या है कि औपचारिक साधन बालकों को व्यवस्थित रूप से विकसित करने में सहायक होते हैं। जो आपकी फॉर्मल एजुकेशन होती है वो भी बच्चे के लिए ज़रूरी होती है, क्योंकि जब हम फॉर्मली किसी स्कूल या किसी कॉलेज या किसी इंस्टीट्यूशन में जाते हैं तभी हम प्रॉपरली कोई एजुकेशन ले पाते हैं, ठीक है। जिससे क्या होता है कि विद्यालय में बालकों की रुचि, अभिवृद्धि तथा अभिरुचि का विकास होता है। और तीसरा क्या है इसमें, शिक्षा के जो अनौपचारिक और औपचारिक साधन है इसमें परस्पर निर्भरता पाई जाती है। ये दोनों एक दूसरे के ऊपर निर्भर होते हैं। घर तथा विद्यालय के आदर्शों में समानता का होना भी आवश्यक है। ऐसा ना हो कि हम घर में कोई चीज़ बता रहे हैं और स्कूल में उसके अगेंस्ट हमें पढ़ाया जाए, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि बच्चे का जो मानसिक संतुलन है वो थोड़ा सा गड़बड़ा जाएगा। जैसे कि अगर आप घर में आप बताओ बच्चों को कि हमें बड़ों का आदर करना चाहिए, ठीक है, लेकिन अगर आप स्कूल में उसको उल्टा बताते हो कि हमें बड़ों की कोई रिस्पेक्ट नहीं करनी, कुछ नहीं करना, ठीक है, आप जैसे हो आप वैसे बिहेव कर सकते हो, तो वहाँ पे क्या होता है कि बच्चे की जो मेंटेलिटी है वो थोड़ी सी डिस्टर्ब हो जाती है और वो गलत दिशा में जा सकता है। इसलिए क्या है कि जो आपकी औपचारिक और अनौपचारिक साधन है इसमें निर्भरता पाई जाती है। और कंक्लूजन क्या निकला है इसका कि जो आपका एजुकेशन है, चाहे वो कोई भी तरीका है, वो फॉर्मल है या इनफॉर्मल है, ठीक है, सक्रिय है या फिर निष्क्रिय है, वो सभी तरीके किसी बच्चे की या किसी व्यक्ति की एजुकेशन के लिए कंपलसरी होते हैं, ठीक है, और हम सभी चीज़ों से कुछ ना कुछ सीखते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। I hope आपको समझ आया हो। अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप कॉल करके इंस्टीट्यूशन के नंबर पे कॉल करके आप uh, अपना डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। Thank you.